साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है भगवान के घर देर है मगर अंधेर नहीं। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, बहुत समय पहले की बात है। राधे श्याम नाम का एक गरीब व्यक्ति था। दिल्ली शहर में एक जगह उसकी चाय की एक छोटी सी दुकान थी और राधे श्याम वहीं पास में ही एक झुग्गी में रहता था। राधे श्याम एक बहुत ही अच्छा और ईमानदार इंसान था, लेकिन वो बहुत गरीब था। उसे कई साल हो गए थे चाय की दुकान लगाए हुए, मगर वो अपने काम से कमाकर पूरी तरह अपने घर का खर्चा भी नहीं चला पाता था। साध संगत जी, इसी बात से चिढ़कर राधे श्याम ने भगवान की पूजा करना भी छोड़ दिया था, जबकि उसकी चाय की दुकान ठीक एक मंदिर के सामने ही थी। राधे श्याम का एक बेटा और एक बेटी थी जो रोज दुकान पर उसकी मदद करवाने के लिए आते थे। राधे श्याम मन का इतना अच्छा था कि वो रोज ही उसकी दुकान पर आने वाले कुत्ता और बिल्ली जैसे जानवरों को भी दूध पिलाता था। यही नहीं, बल्कि वो रोज ही मंदिर के बाहर बैठने वाली एक बूढ़ी गरीब औरत को भी मुफ्त में चाय और ब्रेड देता था। लेकिन राधेश्याम कभी भी मंदिर की तरफ ध्यान नहीं देता था। अब एक दिन उस बूढ़ी औरत ने राधे श्याम को पूछ ही लिया कि बेटा, तुम रोज मुझे इसी मंदिर के बाहर सुबह शाम चाय और ब्रेड देने आते हो, लेकिन तुमने आज तक इस मंदिर की तरफ ध्यान नहीं दिया, ना ही तुम इस मंदिर के आगे कभी भी भगवान को नमस्कार करते हो। ऐसा क्यों? क्या तुम भगवान को नहीं मानते या तुम किसी बात से भगवान से नाराज हो? तो राधे श्याम ने अपनी नम आंखों से उस बूढ़ी गरीब महिला से कहा, माँ जी, इस दुनिया में कोई भगवान नहीं होता, सब झूठ है। मैं पहले भगवान को बहुत ही ज़्यादा दिल से मानता था, रोज़ सुबह पूरे मन से भगवान की पूजा करता था, लेकिन पता नहीं क्यों मेरी पूजा में ऐसी क्या कमी रह गई कि मेरे काम में कोई भी तरक्की नहीं हो पाई। और कई लोगों के पास तो मेरी चाय के पैसे भी उधार पड़े हैं और वो हैं कि मेरे पैसे देने का नाम ही नहीं लेते। अब मैं करूं तो क्या करूं, भगवान भी मेरी कोई मदद नहीं करता।
इतना कहकर जैसे ही राधे श्याम वहां से जाने लगा, उसी समय उस बूढ़ी महिला ने राधे श्याम को रोक कर कहा कि बेटा तुम चिंता मत करो, ईश्वर के घर देर ज़रूर है मगर अंधेर नहीं। तुमने भगवान पर विश्वास और उनकी पूजा करना ज़रूर छोड़ दिया, मगर तुमने हमेशा गरीब लोगों की और कई जानवरों की बहुत सेवा की है, इसलिए एक दिन इस ईश्वर की नज़र तुम पर ज़रूर पड़ेगी और उस दिन सब ठीक हो जाएगा। तभी उस गरीब महिला की बात सुनकर भगवान से नाराज होता हुआ राधे श्याम उस महिला से कहता है, माँ जी पहली बात तो इस दुनिया में भगवान है ही नहीं, और अगर भगवान है तो मैं उन्हें तभी मानूंगा जब वो मेरी चाय की दुकान बंद होने से बचा लेगा, क्योंकि अगले महीने ही मैं दुकान बंद करके हमेशा हमेशा के लिए अपने गांव जा रहा हूँ, क्योंकि माँ जी अब मेरे पास काम करने के लिए पैसे ही नहीं बचे। इतना कहकर राधे श्याम आंखों में आंसू लिए अपनी दुकान की ओर चला गया। तभी वो बूढ़ी महिला भी उस चाय वाले के लिए मंदिर में प्रार्थना करते हुए कहती है, हे प्रभु, ये राधे श्याम एक बहुत अच्छा इंसान है, वो चाहे आपको नहीं मानता मगर ये हमेशा ही आपके चलाए हुए रास्ते पर चलता है, इसीलिए प्रभु इसकी दुकान बंद होने से बचा लीजिए, वरना इसका आपके साथ साथ खुद की मेहनत और ईमानदारी पर से भी विश्वास पूरी तरह से उठ जाएगा। तभी कुछ ही दिनों के बाद शाम के समय राधे श्याम अपनी दुकान को हमेशा हमेशा के लिए हटा रहा था। वो दुकान राधे श्याम के पिता की थी। अब उसे मजबूरी में वहां से जाना पड़ रहा था। दुकान हटाते समय राधे श्याम की आंखों में आंसू आ गए और फिर राधे श्याम चाय की दुकान हटाने के लिए दुकान के ही बगल में लगे हुए बहुत पुराने डंडों को निकालने के लिए वहां एक गहरा गड्ढा खोदने लगा। अब जैसे ही राधे श्याम ने गड्ढा खोदा तो उसे वहां एक कठोर सी चीज दिखाई दी। जब उसने वो गड्ढा पूरी तरह से खोद लिया तो उसे एक पीतल की पेटी दिखी। जब राधे श्याम ने उस पेटी को खोला तो उसे देखकर वो एकदम हैरान हो गया, क्योंकि उस पेटी में बहुत सारे सोने के सिक्के और जेवर थे। राधे श्याम को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ तो उसने जल्दी से वो पेटी एक कपड़े में लपेटी और घर पर अपनी पत्नी के पास लेकर चला गया। राधे श्याम की पत्नी भी उस पेटी में इतना सोना देखकर हैरान हो गई। अब राधे श्याम को भी विश्वास हो गया था कि वो सच में सोना ही है। तभी राधे श्याम को उस गरीब महिला की कही हुई बात याद आने लगी कि उसने कहा था भगवान के घर देर है मगर अंधेर नहीं।
और अब राधे श्याम अपनी पत्नी के आगे ये कहकर रोने लगा, ना जाने कब से मैं भगवान की निंदा करता हुआ आ रहा हूँ, जबकि आखिर में भगवान ने ही मेरी मदद की है। शायद ये सारा खेल भगवान का ही था। ना मैं भगवान से नाराज होता, ना मैं गांव जाने के लिए चाय की दुकान को वहां से हटाता, तो शायद ये सोना मुझे कभी नहीं मिलता। अब राधे श्याम अगले ही दिन सुबह सुबह मंदिर में गया और भगवान की पूजा करके उनका धन्यवाद करने लगा। बाद में राधे श्याम ने उस मंदिर के बाहर बैठी उस बूढ़ी महिला के पांव छुए और उनको उसी समय अपने घर ले जाकर सारी बात बताई और उनसे राधे श्याम ने कहा, माँ जी, आज से आप यहीं मेरे घर में रहेंगी। अब आपको मंदिर के बाहर बैठने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। अब से आप मुझे ही अपना बेटा समझिए। ये सुनकर उस बूढ़ी महिला की आंखों में आंसू आ गए। तो साध संगत जी, ईश्वर के घर देर ज़रूर होती है, मगर अंधेर कभी नहीं होती। इसलिए हमें हमेशा ईश्वर पर पूरा विश्वास रखना चाहिए और किसी भी हाल में अपना विश्वास ईश्वर पर से कम न होने दें। साध संगत जी, एक आठ साल की बच्ची चांदनी और पाँच साल का बच्चा सोनू दीपावली के दिन सुबह से ही बहुत खुश थे। पाँच महीने से दोनों बड़ी बेसब्री से दीपावली का इंतज़ार कर रहे थे। रामू कुम्हार और उसकी पत्नी चंदा दोनों ने बच्चों को दीपावली के दिन नए कपड़े लाने और अच्छी अच्छी मिठाइयाँ खिलाने का वादा किया था। अब हर रोज़ वो लोग रोटी के साथ नमक खाते खाते ऊब गए थे। कुम्हार कुम्हारिन दोनों ने बड़ी मेहनत और आशाओं के साथ पूरी शिद्दत से ढेर सारे अनेक आकार के दिए तैयार करके अपनी झोपड़ी के आगे फुटपाथ पर कई पुराने बोरों के ऊपर सजा रखे थे। और आज दीपावली के दिन दोपहर के तीन बजने को आ गए, मगर उनके दियों की कुछ खास बिक्री नहीं हुई थी। दरअसल सभी लोग रंगीन मोमबत्तियों और डिज़ाइनर दियों के पीछे पागल हुए जा रहे थे। सभी लोग बड़ी बड़ी दुकानों से भर भर कर रंगीन मोमबत्तियां खरीद रहे थे। इन देसी दियों की तरफ तो कोई देख भी नहीं रहा था। अब कुम्हार कुम्हारी उन लोगों को रंगीन मोमबत्तियां खरीदते हुए देखते और अपने बनाए हुए दियों को देखकर आहें भरते। दोनों पति पत्नी एक दूसरे को देखकर नजरें चुराने की कोशिश कर रहे थे और चांदनी और सोनू दोनों बच्चे पूरी वस्तु स्थिति से अनजान बहुत ही खुश थे, जबकि वास्तविक स्थिति ये थी कि थोड़ी ही देर में सब जगह रोशनी से जगमग होने वाली थी, केवल कुम्हार की झोपड़ी में अंधेरा होता। शाम के पाँच बजने को आए, दोनों कुम्हार कुम्हारी निराशा के भंवरों में डूबे थे। तभी उधर से।
नितेश, संजीव और विनोद के साथ कई लोग गुजरे। लगभग तीस लोग अनाथ बच्चों के साथ दीपावली मनाने अनाथालय जा रहे थे। तभी विनोद जी ने कहा, पटाखों के बदले हम देसी दिए ले लेते हैं। नितेश जी ने समर्थन में कहा, ये ठीक रहेगा, इससे वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण भी कम होगा। अब संजीव जी तो शुरू से ही पटाखों के विरोध में थे। सभी ने मिलकर सलाह मशवरा किया और देसी दियों, देसी मिठाइयों और रंग बिरंगी रोशनी वाली फुलझड़ियों के साथ पारंपरिक ढंग से ही दीपावली एक साथ अनाथालय में मनाने का फैसला हो गया। फिर सभी लोगों ने मिलकर उचित मूल्य देकर कुम्हार कुम्हारिन के सारे दिए खरीद लिए। पैसे मिलते ही कुम्हार कुम्हारिन के चेहरे पर ऐसी मुस्कान खिली जैसे उन्हें कोई दबा हुआ खजाना मिल गया हो। दोनों ने जल्दी से अपने बच्चों को लिया और उनके लिए कपड़े खरीदने चल पड़े। कपड़े खरीदे और फिर बच्चों के लिए मिठाइयाँ खरीदी। आखिर उन्हें भी तो पूजा करके दीपावली मनानी थी। कहते हैं ना साध संगत जी कि ये ईश्वर सब देखता है, ईश्वर के घर देर है मगर अंधेर नहीं। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना, धन nirankar ji.